हेलो, मैं हूँ सुखेंदु और आप सभी को मूवी डेयरी चैनल के अंदर बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के अंदर मैं आ गया हूँ काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग आज की फिल्मी दुनिया से अपडेट्स लेकर। बहुत ही इंटरेस्टिंग एक वीडियो बनने वाला है क्योंकि काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग अपडेट्स है, इसीलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी एक वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कर दीजिए दिन भर सिनेमा वर्ल्ड से जुड़े रहने के लिए। तो फिर ज़्यादा देर ना करते हुए आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करेंगे War 2 को लेकर। आपको तो पता ही है कि Tiger 3 के अंदर ऋतिक रोशन का एक कैमियो है जिससे War 2 की शुरुआत की एक आगाज दिया गया है। अब War 2 से एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है, लेकिन आपको बता दूं ये जो है ये एक स्ट्रॉन्ग स्पेकुलेशन है, कोई भी पक्की खबर नहीं है। लेकिन खबर ये है कि इस फिल्म के अंदर War 2 के अंदर शायद हम तीन फीमेल एक्टर्स को देख सकते हैं। जी हाँ, एक तो आपको पता ही है कि War 2 के अंदर ऋतिक रोशन के ऑपोजिट आप कियारा आडवाणी को देख पाएंगे। इन्हीं के साथ साथ शायद दीपिका पादुकोण को देखा जा सकता है, मतलब पठान के अंदर उनका जो कैरेक्टर था रूबई, वो फिर से वापस आ सकती है War 2 के अंदर। इसी के साथ साथ कुछ दिन पहले एक न्यूज़ आपको मैंने दिया था और ये खबर सभी को, ऑलमोस्ट सभी को पता है कि वाई आर एफ स्पाई यूनिवर्स के अंदर अब एक फीमेल स्पाई को इंक्लूड किया जाएगा, जिस रोल को निभाएंगी आलिया भट्ट। तो आलिया भट्ट की इंट्रोडक्शन शायद War 2 के अंदर किया जा सकता है। तो War 2 के अंदर आलिया भट्ट, कियारा आडवाणी और दीपिका पादुकोण को शायद हम देख पाएंगे। सिक्स्थ अक्टूबर को रिलीज हुआ था श्रीलंकन क्रिकेटर मुथिया मुरलीधरन का बायोपिक जिसका नाम था 800, और ये जो फिल्म था ये box office पर ज़्यादा कुछ कमाल नहीं कर पाया। अब इस फिल्म को ओटीटी पर लाया जा रहा है। इस फिल्म को सेकेंड दिसंबर जियो सिनेमा पर रिलीज किया जाएगा। अगला जो अपडेट है ये है इस साल की one of the highest anticipated movie Ranbir Kapoor, Rashmika Mandanna, Bobby Deol and Anil, Anil Kapoor starrer film Animal से। इस फिल्म का जो ट्रेलर है वो बहुत जल्द ड्रॉप किया जाएगा। एक डेट सामने निकल कर आ रहा है और ये सुनकर आप लोग खुश हो जाएंगे। शायद अगला जो वीकेंड है इस फिल्म का जो ट्रेलर है उसको ड्रॉप किया जा सकता है।
एटीन्थ ऑफ नवंबर ये एक डेट निकल कर आ रही है।
और आपको बता दूं एनिमल फिल्म का जो रन टाइम है ये पूरा तीन घंटे का होने वाला है। अगला अपडेट है डंकी से। डंकी का यूएसए के अंदर एडवांस बुकिंग आज से स्टार्ट कर दिया गया है, लेकिन एक ही चेन में स्टार्ट कर दिया गया है और बाकी के जो चेन्स है वो ट्वेंटिथ नवंबर के अंदर पूरा का पूरा स्टार्ट कर दिया जाएगा। जो अपडेट है ये दो अपडेट है लेकिन एक ही फिल्म से। फिल्म का नाम है Tiger 3। आपको तो पता ही है कि Tiger 3 एक सुपरहिट फिल्म ऑलरेडी बन चुका है। अब आपको बता दूं Tiger 3 जो है वो सलमान खान की सेवनटीन्थ फिल्म है जो 100 करोड़ क्लब में घुस चुकी है। अगला जो अपडेट है वो ये है कि Tiger 3 का जो ट्यूसडे का अर्ली एस्टिमेट्स किया जा रहा है तो इसमें शायद ऐसा हो सकता है कि एक बहुत बड़ा ड्रॉप देखने को मिल जाए। आपको तो पता ही है कि Tiger 3 जो है वो संडे के दिन 48 करोड़ और मंडे के दिन 53 करोड़ का कलेक्शन किया है। लेकिन हो, ऐसा हो सकता, अगर इस फिल्म को फ्राइडे पर रिलीज़ किया जाता तो ऐसा हो सकता था कि इस फिल्म को बहुत ज़्यादा एक कलेक्शन मिले, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। फिल्म को इंटेंशनली संडे के दिन रिलीज़ किया गया। मुझे पता नहीं इस स्ट्रैटेजी के पीछे पीछे किसका दिमाग है। ऐसा होता तो बहुत अच्छा होता। अब अर्ली एस्टिमेट्स जो किया जा रहा है उससे ये पता चल रहा है कि ट्यूसडे के दिन इसका जो कलेक्शन होगा, इसका जो फर्स्ट डे का कलेक्शन था वो भी शायद नहीं छू पाए। मतलब ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 40 करोड़ तक का एक कलेक्शन हो सकता है। देखते हैं क्या होता है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you. जय सिनेमा।